मत रोना किसी के छोड़ के जाने से, वक्त ऐसा ला देना कि वो खुद मिलने आए नए नए बहाने से, भलाई करते रहिए बाते पानी की तरह, बुढाई खुद ही किनारे लग जाएगी कचड़े की तरह, चेहरे की हसी से अपने कश्टों को छुपाओ और बहुत कुछ बोल पर अपने रहस्य मत बताओ, साप अगर घर पर दिखाई दे तो लोग डंडे मारते हैं, और सिवलिंग पर दिखे तो सम्मान करते हैं, लोग सम्मान आपका नहीं, आपकी इस्थिती और अस्थान का करते हैं, सब दिखता है, कौन कैसा है, इंसान बिखता है, अगर पैसा ह शेर के साथ संगत बनाओ, अगर पुत्तों के साथ बैठोगे तो सिर्फ लोगों के पीछे भौकना ही सीखोगे, इंसान तब समझदार नहीं होता जब वह बड़ी बड़ी बाते करने लगता है, बलकि समझदार तब होता है जब वह छोटी छोटी बातों को समझने लगता है अक्सर वही रिष्टे लाजवाब होते हैं, जो एहसानों से नहीं, एहसासों से बने होते हैं, वो रिष्टे बड़े ही प्याड़े होते हैं, जिनमें न दूर पास, न हक सक, न अपना पढ़ाया, न जात जज़वात हो, अगर कुछ हो, तो सिर्फ अपने पन का एहसास हो, जीतने के बाद तो सारी दुनिया गले लगाती है, लेकिन हारने के बाद, जो गले लगा है, सिर्फ वही अपना होता है, कोई आप से नाराज है, और उसे ये गुमान है, कि आप उसे मना लोगें, तो उसका ये गुमान कभी तूटने मत देना, अपने रिष्टों को हमेश आसों की नहीं होती, किमत तो उसकी होती है, जो वक्त पर उन आसों को पोच देता है, भरोसा और प्यार, रिष्टों के दरक्त पर बैठे दो ऐसे पंचिये, जिन में से अगर एक उड़ जाए, तो दूसरा अपने आप उड़ जाता है, अहम के वजह से भी तूटते हैं पर पर उड़ जाते हैं कुछ रिष्टे, हर बार कुशूर गर्तियों का नहीं होता है, एक सच्चा रिष्टा वो है, जो आपके अतीद को समझता है, आपके भविश्यों में विश्वास रखता है, और आप जैसे भी हैं, वैसे ही आपको सुईकार करता है, वक्त का पता नहीं चलता अपनों के साथ, पर अपनों का पता चलता है वक्त के साथ, वक्त नहीं बदलता अपनों के साथ, पर कभी-कभी अपने बदल जाते हैं वक्त के साथ, संबंद बारिश के जैसा ना हो, जो बरस कर खत्म हो जाए, बर्की संबंद हवा की तरह हो, जो बेसक खामो रिष्टे बेहतर हो सकते हैं कुछ अच्छा याद रखने से। रिष्टे भेतरीन हो सकते हैं कुछ बुड़ा बोल जाने से। ठोड़ा रूधना भी जरूरी है। रूधने का हक तो अपने ही देते हैं पढ़ायों के सामने तो मुझकुडाना ही पढ़ता है। पूजा करते हो तो विश्वास करना सीखो, बोलने से पहले सुनना सीखो, खर्च करने से पहले कमाना सीखो, दो बातों में पक्के रहिए, इमान के और जुवान के, दो चीजों से वच कर रहिए, जगडे से और मुकदमे से, अडिवार से बड़ा कोई धन नहीं, इता से आपके पास जो है, उसकी इज़्जत करना सीखिए, क्या पता उसे पाने के लिए कितने लोग रोज तरपते हैं, निंदा से मत घबडाओ, निंदा उसी की होती है, जो जिंदा है, मरने के बाद तो सिर्फ तारीफ होती है, किसी के मीठे बोल है, किसी की नियत में जोल है, यह दुनिया है दोस्त, यहां सब के डवल रोल है, किसी के साथ दूर तक जाओ, फिर देखो अकेरी लोट के आना कितना मुश्किल होता है, कुछ तो खास है, जो तुझे मुझसे जोड़े रखता है, वरना इतना माप तो मैंने खुद को भी नहीं किया, रिष्टे अगर दिल में हो, तो तोरने से भी नहीं तूटते, और अगर दिमाग में हो, तो जोरने से भी नहीं जूटते, हासिल कर लीजिए या गवा दीजिए, मगर अपने स्वार्त के लिए कभी किसी का इस्तेमाल मत कीजिए, जो लोग साथ राकर सवार ना सके, वो हमारे खिलाप होकर हमारा क्या विगार लेंगे कुछ थपपर ऐसे होते हैं जो गाल पर तो नहीं लगते लेकिन आत्म सम्मान और रूह को अंदर तक चोट पोँचाते हैं सीधे इंसान को कभी धोखा मत देना क्योंकि उसका जवाब उपर वाला बरे टेड़े तरीके से देता है रिष्टे और पोधे दोनों एक जैसे होते हैं लगा कर बूल जाओ तो दोनों ही सूप जाते हैं जूट भी कितना अजीव है खुद बोलो तो अच्छा लगता है और दूसरे बोले तो गुस्सा आता है ये जीवन है दोस्त उलजेंगे नहीं तो सुलजेंगे कैसे और बिखरेंगे नहीं तो निखरेंगे कैसे मैंने जिंदगी से पूछा तू इतनी कठिन क्यों हैं जिंदगी ने हस कर कहा दुनिया आसान चीजों की कद्र नहीं करते